Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Chatpata pani pakode की रेसिपी बता रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं नए वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए देखिए कैसे बनेगा। मैं एक कप धनिया ली हूँ और एक कप पुदीना ली हूँ, दोनों इक्वल क्वांटिटी में ली हूँ। इन सबको मिक्सर जार में डाल दे रही हूँ। मैं इन्हें धो ली हूँ अच्छी तरह से, पानी से तीन चार पानी धो ली हूँ और धो करके मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया को। पहले धनिया मैं डाल रही हूँ, अब मैं पुदीना डाल रही हूँ। एक इंच मैं अदरक डाल रही हूँ बारीक काट करके और दो तीन हरी मिर्च डाल रही हूँ और इमली का पल्प डाल रही हूँ टू टेबल स्पून, दो बड़ा चम्मच है। अब मैं इसमें एक छोटा चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच मैं Chaat masala और एक छोटा चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ और एक छोटा चम्मच मैं अमचूर पाउडर और एक चौथाई चम्मच मैं हींग डाल रही हूँ इसमें और एक छोटा चम्मच मैं सौंफ का पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच मैं जीरा पाउडर डाल रही हूँ, ये भुना हुआ जीरा है। और एक बड़ा चम्मच मैं इसमें गुड़ डाल रही हूँ। खट्टी मीठी इसमें स्वाद काफ़ी अच्छे लगेंगे। और एक बड़ा चम्मच मैं इसमें नींबू का रस डाल रही हूँ और कुछ बर्फ़ के टुकड़े डाल रही हूँ। नींबू के रस से और बर्फ़ के टुकड़े से इसका कलर अच्छा बना रहेगा पीसने से। अब मैं इसका एक प्यूरी तैयार कर ली हूँ, पेस्ट बना ली हूँ। इन सब का एक चटनी जैसा बना ली हूँ। अब मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ और ठंडा पानी से धो करके डाल दे रही हूँ मिक्सर जार को। ये ठंडा पानी मैं डाली हूँ दो ग्लास इसमें और कुछ बर्फ़ के क्यूब डाल दे रही हूँ और कटे हुए धनिया पत्ता और पुदीना डाल दे रही हूँ फ्रेशनेस के लिए। ये इसमें अच्छा लगता है, दिखता है तो। काफ़ी चटपटा हमारा पानी बन चुका है। पकौड़े का पानी तैयार हो चुका है। अब पकौड़े बना लेती हूँ। सवा कप मैं इसमें बेसन ली हूँ और उसमें एक चौथाई चम्मच मैं हल्दी पाउडर डाली हूँ।
आधा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच मैं अजवाइन डालू हूँ। सब छोटे छोटे चम्मच ली हूँ टी स्पून से। अजवाइन क्रश करके डालूँ, इससे स्वाद इसका अच्छा आता है। मैं मिक्स कर ले रही हूँ और एक ठीक बैटर तैयार कर ले रही हूँ थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके। जैसे पकौड़े के बैटर बनते हैं, उसी तरह से बनाना है। ये देखिए मिक्स हो चुका है। अब मैं दो चुटकी हींग डाल रही हूँ उसमें, इसे भी मिक्स कर ले रही हूँ। देखिए काफ़ी गाढ़ा घोल बना है। अब मैं इसमें दो चुटकी खाने वाला सोडा डाल दे रही हूँ। इसे हाथों से मैं फेंट ले रही हूँ अच्छी तरह से। अब पानी में आपको थोड़ा सा बैटर डाल के दिखा रही हूँ। देखिए बैटर हमारा पानी में तैर रहा है। ये इसका साइन है कि पकौड़े का घोल ठीक बना है। अब मैं तेल गरम कर ली हूँ हाई फ्लेम पे। अब पकौड़े डाल दे रही हूँ तेल में। छोटे छोटे पकौड़े मैं तेल में डाल रही हूँ और फ्राई कर रही हूँ। फ्लेम हमारा हाई है। हाई फ्लेम पे पकौड़े तलें, इससे ये काफ़ी फूला फूला बनेगा। फ्लेम हाई रहेगा तो। इसे इसी तरह उलट पलट करके मैं पकौड़े को तल ले रही हूँ। देखिए कितना फूला फूला बना है पकौड़ा हमारा। अच्छी तरह से फेंटने से पकौड़ा काफ़ी अच्छा बनता है। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। पकौड़ा तल चुका है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल रही हूँ सबको। देखिए काफ़ी सॉफ्ट बना है पकौड़ा हमारा। अब इसे मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ आपको। देखिए अंदर से भी काफ़ी सॉफ्ट है और जालीदार बना है पकौड़ा हमारा। अब मैं इसे पानी में डाल दे रही हूँ पकौड़े को और ऊपर से प्याज के रिंग से गार्निश कर दे रही हूँ और कुछ चाट मसाले मैं छिड़क दे रही हूँ ऊपर से। इससे स्वाद काफ़ी अच्छा आता है और देखने में भी अच्छा लगता है। मैं लाल मिर्च पाउडर छिड़क दे रही हूँ ऊपर से। इसे मैं एक घंटा के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दे रही हूँ। हमारा pani pakoda chaat, pani fulki बहुत अच्छा बना है, बहुत तैयार हो चुका है, काफ़ी चटपटा बना है। अब मैं इसे सर्व करके आपको दिखा रही हूँ एक बोल में। आप देख पा रहे हो काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपकी पानी पकौड़े की रेसिपी कैसे बनी। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Thank you.